आज आपको मैं एक काफ़ी दिलचस्प प्रेम कथा सुनाने वाला हूँ। ये प्रेम कथा है इन्वेस्टर साहब और crypto साहिबा की। इन्वेस्टर साहब काफ़ी ज़्यादा बेचैन थे जब कोविड का टाइम आया 2020 का ईयर चल रहा था। घर पे खाने के वादे पड़ रहे थे, परिवार वाले एकदम बेचैन थे, बीमारी सब, सबको हो रही थी और काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन का टाइम उस टाइम चल रहा था। crypto साहिबा को भी कोई उस टाइम बॉयफ्रेंड मिल नहीं रहा था। crypto साहिबा भी उनका जो प्रीवियस बॉयफ्रेंड थे, उन्होंने उनको डंप कर दिया था और तीन साल से वो सिंगल थी। वो सोच रही थी कोई इन्वेस्टर साहब आए उनको, उनसे वापस मेल मिलाप करे और एक नया यार यार उनको मिल जाए, एक नई प्रेम कथा वापस स्टार्ट हो जाए। वो प्रेम कथा की तलाश में थी और इन्वेस्टर बाबू बेचारे बेचैन थे, उनके पास खाने के वादे थे और वो काफ़ी ज़्यादा लाइफ में लोड चल रहा था। तो एक दिन इन्वेस्टर बाबू को crypto साहिबा मिल गई। इन्वेस्टर साहब को पहली मुलाकात में crypto साहिबा से प्यार हो गया। crypto साहिबा काफ़ी चंचल थी, काफ़ी उछल कूद किया करती थी, काफ़ी वॉलेटाइल थी और और काफ़ी सरप्राइज़ देती थी इन्वेस्टर साहब को, काफ़ी खुश रखती थी। कॉल पे जब बात करती थी, घंटों तक बातें चलती थी। वीडियो कॉल करते थे तो चार चार घंटे वीडियो कॉल करते थे। इन्वेस्टर साहब को मज़ा आ गया, एंगेजमेंट मिल गया उनको और उनकी खुशियाँ बढ़ती रही। जो भी उनके जीवन में दुख दर्द था, वो दुख दर्द खत्म होता गया जैसे जैसे उनका रोमांस आगे बढ़ता गया crypto साहिबा के साथ। और रोमांस बढ़ते बढ़ते एक साल हो गया 2021 आ गया। और एक टाइम ऐसा आया जब इन्वेस्टर साहब ने crypto साहिबा को बोला, चलो अभी हमारा प्यार करते करते हमको एक साल हो गया, अभी हमको नेक्स्ट स्टेप लेना चाहिए, अभी हमको शादी करने का सोचना चाहिए। crypto साहिबा ने बोला, चलो ठीक है, मैं अपने परिवार से बात करता हूँ। तो crypto साहिबा के परिवार के मुखिया का नाम था बिटकॉइन। और बिटकॉइन साहब, भाई साहब, वो काफ़ी ज़्यादा उस टाइम तरक्की में चल रहे थे, उनका अलग ही स्वैग था। इन्वेस्टर साहब के बोलने से crypto साहिबा ने मुखिया से बात की, बिटकॉइन से बात की और बिटकॉइन से जब जैसे ही उन्होंने बात की, बिटकॉइन ने उसको धक्का मारा। crypto साहब साहिबा को धक्का मारा, साथ साथ बिटकॉइन जी वो खुद भी गिर गए। ऐसे गिरे ऐसे गिरे कि गिर के एकदम चकनाचूर हो गए। और उसी दौरान crypto साहिबा और इन्वेस्टर की बात बंद हो गई। इन्वेस्टर साहब वापस उसी मोड में चले गए, दुख के मोड में चले गए, दारू पीने लगे, देवदास बन गए, काफ़ी याद सताने लगी, बहुत दर्द होने लगे, रातों की नींद उड़ गई, परेशान हो गए ज़िंदगी में। ऐसा टाइम आया। 2022 तक जाते जाते उनकी हालत बिल्कुल ख़राब हो गई। अभी रिसेंटली एक दो सप्ताह पहले crypto साहिबा का उनके फ़ोन पे कॉल आया अननोन नंबर से। इन्वेस्टर साहब तो नशे में थे, होश उनको कुछ था नहीं और उठा दिया फ़ोन उन्होंने। और जैसे ही फ़ोन उठाया और crypto साहिबा ने उनका बोला, मैं वापस आ रही हूँ।
तो इन्वेस्टर साहब एकदम वापस उनकी जो अंदर का प्यार था, उनका अंदर का जुनून था, उनकी दीवानगी थी, वो फिर से बाहर आ गई। बहुत एक्साइट हो गया, अरे यार crypto साहिबा वापस आ रही है, मेरा बिछड़ा प्यार वापस मेरे से मिलने आ रहा है, क्या लाइफ है। मतलब जो मेरे स्ट्रगल हुआ, जो मैंने इतना दारू पिया है, जो भी मेरे लाइफ में लगे पड़े थे, अभी वो सब जो मेरा दुख दर्द ख़त्म हो गया, अभी मेरी अच्छी लाइफ चालू हो जाएगी। बट इन्वेस्टर साहब को ये नहीं पता कि जो crypto साहिबा की डोर है वो तो अभी भी बिटकॉइन के हाथ में है और उनके जो बिटकॉइन है वो तो अभी भी फंसे हुए हैं। तो ये crypto साहिबा एक बार उनकी वजह से गई है तो वापस जा सकती है। और अभी तो एक बार फ़ोन करके उनको बोला है कि मैं वापस आ रही हूँ, बट अभी तक वापस आई नहीं है। तो जब तक इन्वेस्टर साहब के पास crypto साहिबा वापस नहीं आ जाती, तब तक इन्वेस्टर साहब को थोड़ा सतर्क रहना चाहिए। ये LOVE STORY तभी एंड होगी जब इन्वेस्टर साहब को crypto साहिबा मिल जाएगी और दोनों की शादी हो जाएगी। तब तक तो बिटकॉइन जो है वो उनको वापस बुला सकते हैं अपने घर पे, तो crypto साहिबा वापस रूट के जा सकती है, एक्स वाई जेड रीजन्स हो सकते हैं। तो अगर आप crypto इन्वेस्टर हो, अभी जो रैली आप देख रहे हो बिटकॉइन इथेरियम की सेवन डेज़ के अंदर कई सारे crypto करेंसी हंड्रेड परसेंट भी गए, इथेरियम ऑलमोस्ट चालीस परसेंट अप है, bitcoin twenty five percent up है, मैटिक ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट अप है। सो ये रैली देख के ज़्यादा एक्साइट आप मत होइए, क्योंकि हो सकता है ये मार्केट आपको वापस डिच ना कर ले, आपको वापस धोखा ना दे दे। आने वाले कुछ टाइम में यूएस की जो कंपनीज अपने क्वार्टर टू का रिजल्ट्स अनाउंस करेगी, COINBASE भी अनाउंस करेगी। COINBASE का उसमें रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव आ सकता है। उनका लास्ट क्वार्टर का जो लॉस था वो फोर थर्टी मिलियन डॉलर का था और क्वार्टर टू का लॉस जो है वो ऑलमोस्ट फाइव हंड्रेड मिलियन डॉलर हो सकता है, उससे भी ज़्यादा हो सकता है। उसकी वजह से मार्केट डिप हो सकता है। That is one of the reason. Second reason ये है कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को जीडीपी का जो डेटा है वो सामने आएगा यूएस का, उससे पता चलेगा कि वो रिसेशन में है कि नहीं है। तब ग्लोबल रिसेशन अनाउंस हो सकता है, उसकी वजह से मार्केट और ड्रॉप हो सकता है। तो अभी in short I want to say here that अभी मार्केट जो रैली कर रहा है that is a relief rally. It could be a bull trap, you never know. It is not a bull market. Bull market तब आएगा जब बिटकॉइन जो है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड डॉलर के ऊपर सपोर्ट बिल्ड कर देगा, उस लेवल के ऊपर ही रहेगा दो से तीन महीने, तब जाके आप बोल सकते हो कि नया बुल स्ट्रक्चर बन गया है लॉन्ग टर्म के लिए। ट्वेंटी नाइन थाउजेंड डॉलर से नीचे bitcoin is in a bearish market for the long term. Ethereum will be in a long term bear market as long it is below seventeen hundred. Seventeen hundred के ऊपर अगर वो सपोर्ट बनाता है तब जाके हो सकता है कि Bull market का स्ट्रक्चर फॉर्मेशन चालू हुआ है। वो सपोर्ट बनाना मतलब वो support short term time frame में नहीं होना चाहिए, वो support long term time frame में होना चाहिए। वो सपोर्ट होना चाहिए कि वो उस लेवल के ऊपर एक दो महीने ट्रेड कर रहा है, दो तीन महीने एटलीस्ट ट्रेड कर रहा है, तब जाके वो सपोर्ट स्टेब्लिश होगा, तब जाके वो हायर टाइम फ्रेम सपोर्ट बनेगा, तब जाके हम ये डिराइव कर सकते हैं कि the next bull cycle is here. जिस लेवल से बिटकॉइन और इथेरियम और इस crypto करेंसी की प्राइस ब्रेकडाउन हुई थी सेल्सियस की न्यूज़ के आने के बाद, उस लेवल को वापस रिटेस्ट करेगी। वो सेम लेवल है जिस लेवल से बिटकॉइन और इथेरियम ने लास्ट मई रिटेस्ट करके फिर ऑल टाइम हाई मारा था, राइट। बिटकॉइन का वो लेवल 29,000 डॉलर है, इथेरियम का वो लेवल 1700 डॉलर है। तो उसके ऊपर आएगा तब जाके Bull market स्ट्रक्चर बनेगा, उसे रिटेस्ट करके वापस नीचे आएगा तो प्राइस एक बार वापस ड्रॉप होके अभी जो उनका बॉटम था उससे भी नीचे आ सकती है। सो अभी भी ऐसा चांसेस है कि बिटकॉइन जो है बीस हज़ार डॉलर के नीचे आ सकता है, पंद्रह हज़ार डॉलर भी जा सकता है, इथेरियम जो है हज़ार डॉलर के नीचे आ सकता है, सात सौ डॉलर भी जा सकता है। चांसेस अभी भी है, राइट। तो अभी ज़्यादा एक्साइट होने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से। We need to navigate very carefully here, you need to trade very carefully in this market. And in the short term Ethereum सत्रह सौ डॉलर जा सकता है, बिटकॉइन सत्ताईस हज़ार डॉलर जा सकता है। और इथेरियम सत्रह सौ डॉलर क्यों जाएगा उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है इथेरियम टू मर्ज के ऊपर, you can check it out. Bitcoin सत्ताईस हज़ार डॉलर तक कैसे जा सकता है, उसमें क्या ऑन चेन एनालिसिस है, क्या सेंटीमेंट है, क्या टेक्निकल्स है, उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन पर डाल दूंगा, वो भी आप चेक कर सकते हो। It is all from my side and I hope आपको ये इन्वेस्टर बाबू और crypto साहिबा की LOVE STORY पसंद आई होगी। Uh, let me know your thoughts in the comment, I would like to hear them, and please make sure to subscribe my youtube channel and also click on the bell icon so you don't miss, miss any updates in the near future. Thank you.